Hello guys, this is Shriom Siddhant और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं equivalent weight of radicals and equivalent weight of compounds. तो सबसे पहले हम देखते हैं equivalent weight of radicals. Equivalent weight of radicals, ठीक है बच्चों। तो जैसे कि हम लोगों ने लास्ट क्लास में देखा था, मैंने एक इन जनरल एक फॉर्मूला बताया था जो हर जगह काम करता है, चाहे वो एलिमेंट हो, कंपाउंड हो, radicals हो, एसिड हो, बेस हो, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो, रिड्यूसिंग एजेंट हो। मैं लिखा था equivalent weight is equal to formula weight, formula weight divided by n factor. N factor को हम लोग स्मॉल एन एफ से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, n factor. ठीक है, अब मुझे radicals के लिए निकालना है, तो radicals के लिए equivalent वेट के लिए फॉर्मूला वेट क्या हो जाएगा और n factor क्या हो जाएगा हम लोग देखते हैं। तो for radicals, for radicals formula weight की जगह पे बच्चों आपको क्या करना है, फॉर्मूला वेट की जगह पे आपको आयोनिक वेट का लेना है, आयोनिक वेट आपको लेना है, और n factor की जगह पे आपको charge over it, means radical के ऊपर जो चार्ज होता है उसको लेना है, विथ मॉड मीन्स सिर्फ वैल्यू लेना है, उसके चार्ज को लेने की जरूरत नहीं है, उसके न्यूमेरिक वैल्यू को लेने की जरूरत है। तो यानी कि हम लोग कह सकते हैं equivalent weight of radical क्या हो जाएगा, equivalent weight of radical is equal to, आप क्या करें, पहले आयनिक वेट ले लें, आयनिक वेट फॉर्मूला वेट की जगह पे आयनिक वेट ले लिया और n factor की जगह पे charge over it, charge over it. ये अपना तैयार हो गया रेडीमेड फॉर्मूला, जिसके मदद से हम लोग रेडिकल का equivalent वेट निकाल लेंगे। ठीक है बच्चों, अब हम लोग कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं फटाफट। एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स देखा जाए तो एग्जाम्पल्स में सबसे पहले मैं ले लेता हूँ, छोटे छोटे से स्टार्ट करता हूँ। जैसे मान लेता हूँ पहला example equivalent weight of calcium plus two निकाल दो, ये केटायन है तो इसका आयनिक वेट क्या हो जाएगा, फोर्टी हो जाएगा, और डिवाइडेड बाय इसके ऊपर चार्ज दो हो जाएंगे, प्लस लेने की जरूरत नहीं है, माइनस लेने की जरूरत नहीं है, जो है सिर्फ वैल्यू लेने की जरूरत है। तो two this is equal to twenty. और देखा जाए equivalent weight of O minus two ले लिया जाए तो कितना हो जाएगा, ओ का हो जाता है सिक्सटीन अपॉन टू, ये हो जाएंगे एट। तीसरा आप ले सकते हैं equivalent weight of A L plus three, एल्यूमिनियम का 27 होता है, चार्ज हो गया आपका 3, यहाँ पे 9 हो गए। देख रहे होंगे आप यहाँ प्लस या माइनस जो भी आ रहा है मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है, मीन्स अपने को बस न्यूमेरिक वैल्यू जो 2 2 3 जो है बस उससे डिवाइड करना है, बस n factor जो होगा रेडिकल का वही हो जाएगा जो इसके ऊपर चार्ज है, ठीक है। और देख सकते हैं इसे मान लो equivalent weight of Na plus क्या हो जाएगा, तो 23 by 1, this is 23, so easy. Fifth number देख लें, अगर कार्बोनेट दे दे सी ओ थ्री माइनस टू, तो कार्बोनेट का होता है 60 बाय टू, माइनस लेना नहीं है तो जाएगा 30। उसी तरह से और हम लोग ले सकते हैं, सेवेंथ ले लेते हैं, ऑक्सलेट ले लेते हैं, equivalent weight of C two O four minus two, तो ऑक्सलेट का फॉर्मूला हो जाता है तो आपका C two O four minus two का हो जाएगा 88, क्योंकि H two C two O four का 90 होता है, तो 88 अपॉन टू दिस इज 44। इसका फिर एट्थ हो जाएगा आपको बच्चों अमोनियम का निकाल लो, अमोनियम आयन एक केटायन है तो 14 और 4 18 हो गए, डिवाइड कर दो, सॉरी 1 से होगा क्योंकि चार्ज 1 है, तो जाएगा 18। इसके बाद आप ले सकते हो क्लोरेट ले सकते हो या पर क्लोरेट ले सकते हो, तो पर क्लोरेट ले लो। तुम लोगों को मैंने बताया था फर्स्ट क्लास में पर क्लोरेट का फॉर्मूला क्या होता है, C L O four minus one, और इसको अगर तुम कैलकुलेट करोगे तो इसका आ जाएगा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, सोलह चौके चौंसठ, तो नाइन्टी नाइन पॉइंट फाइव आ जाने हैं। और डिवाइड कर दो इससे, चार्ज तो 1 ही है तो 1 कर दो तो हो जाएगा 99.5। और ले सकते हैं हम लोग जैसे equivalent weight of phosphate ले लो बच्चों, P O four minus three, तो फॉस्फोरस का 31 और सिक्सटीन इंटू फोर कर सकते हो, चौंसठ सिक्सटी फोर आ जाएगा इससे, और 31 इससे हो जाएगा 95, 95 बाय 3 कर लो बच्चों, इससे आ जाएगा, सॉल्व करोगे आ जाएगा 31.66 आ जाएगा। फिर एलेवेंथ में और हम लोग क्या देख सकते हैं, equivalent weight of copper plus देख लो, कॉपर का प्लस वन भी होता है और प्लस टू भी होता है, तो प्लस वन है तो कॉपर के लिए sixty three point five by one, तो 63.5 हो जाएगा। और अगर equivalent weight of C U plus two निकालने के लिए बोला जाए तो 63.5 बाई टू, तो 63.5 बाई टू कितना हो जाएगा, 31.75। इसी तरह से दो तीन और देख लेते हैं, दो तीन और देख लिया जाए। 13 नंबर देखा जाए, 13 नंबर में हम एक काम कर लेते हैं और क्या ले लें, आयरन के भी प्लस टू होते हैं, फेरस, तो E F E plus two, iron का हो जाता है बच्चों 56, और इसको डिवाइड कर दिया जाए 22 से, सॉरी 2 से, तो हो जाएंगे ट्वेंटी एट हो जाएंगे। उसी तरह से बच्चों एक और ले लें, equivalent weight of F E plus three, ये हो जाएगा फेरिक, तो 56 अपॉन थ्री हो जाएंगे। इसको जो कैलकुलेट करोगे आएगा थ्री वन थ्री थ्री फिफ्टीन पॉइंट सिक्स हो जाएंगे ना, पाँच थ्री वन थ्री एट हो जाएंगे, एटीन पॉइंट सिक्स हो जाएंगे। उसके बाद फिफ्टीन नंबर ले लिया जाए, एन ओ थ्री ले लो, नाइट्रेट ले लो, equivalent weight of nitrate, तो नाइट्रेट चौदह ये हो गया, सोलह गुना तीन अड़तालीस ये हो गए, तो आ जाएंगे सिक्सटी टू, तो sixty two upon one this is sixty two. तो यहाँ से हम लोगों ने देखा किस तरह से हम लोग radicals का equivalent weight निकालते हैं, जो कि काफ़ी आसान था। हम लोगों को बस क्या करना है, उसका आयनिक वेट लेना है और उसके चार्ज से डिवाइड कर देना है। Charge must be in mod, मतलब सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू लेनी है, नेगेटिव वैल्यू लेने की ज़रूरत नहीं है। और हम लोग देखने वाले हैं equivalent weight of कंपाउंड। तो हम देख लेते हैं equivalent weight of compound, equivalent weight of compound. तो उसी तरह से हम लोग जानते हैं इन जनरल equivalent वेट बराबर क्या हो जाएगा, formula weight by n factor. लेकिन फॉर कंपाउंड, फॉर कंपाउंड हम लोग फॉर्मूला वेट की जगह पे क्या लेते हैं बच्चों, जल्दी बोलिए, मॉलिक्यूलर वेट ले लेता हूँ, मॉलिक्यूलर वेट। और n factor की जगह पे इसमें क्या होता है, थोड़ा सा समझने वाली चीज़ है, टोटल चार्ज लिया जाता है इसमें, total charge either on cation या फिर एनायन। मैं सिंबॉलिकली केटायन एनायन लिख रहा हूँ, तो इसको मैं देखता हूँ, एग्जाम्पल करके देखते हैं कैसे लिख सकते हैं। पहले हम लोग लिख सकते हैं equivalent weight of compound is equal to molecular weight divided by total charge, total charge either on cation और एनायन। इसको मॉड में डाल दिया जाए, ठीक है, क्योंकि अपने को बस वैल्यू से मतलब है। तो ये हो गया अपना रेडीमेड फॉर्मूला कंपाउंड के फॉर्मूला, अ, equivalent weight निकालने का। अथवा से उसमें एक और तरीका होता है, इसको अगर मैं फर्स्ट वे बोल दूं तो एक और तरीका होता है equivalent weight निकालने का, उसको मैं देख सकता हूँ जो समझ में आ जाए। सेकेंड वे भी हम लिख सकते हैं इसका, जो कि काफ़ी आसान है, कि वो क्या है, equivalent weight of कंपाउंड जो होता है this is equal to equivalent weight of cation plus equivalent weight of anion.
केटायन और एनायन के equivalent वेट का सम जो होता है वो कंपाउंड के equivalent वेट के बराबर होता है। हम दोनों तरीका से देखेंगे किस तरह से निकाला जाता है। ठीक है बच्चों, चलिए एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स में सबसे पहला ले लेता हूँ मैं वाटर। वाटर के लिए सबसे पहले फर्स्ट मेथड से देखा जाए तो इसका क्या होता है, मॉलिक्यूलर वेट कितना हो जाएगा 18, और डिवाइड क्या करना है अपने को टोटल चार्ज से करना है। टोटल चार्ज या तो केटायन के या तो एनायन के। तो ये जो है ये केटायनिक पार्ट है और ये जो है वो एनायनिक पार्ट है। तुम या तो केटायन को ले लो और या तो एनायन को ले लो, जिसको चाहो वो ले सकते हो। तो केटायन के बारे में हमको पता है हाइड्रोजन के ऊपर एक चार्ज होता है, प्लस वन चार्ज होता है। अब मल्टीप्लाई टू कर दिया जाए क्योंकि दो है, क्योंकि हम मुझे टोटल चार्ज निकालनी है तो मुझे टोटल नंबर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा चार्ज को। This is plus two total charge जो है वो केटायन पे है, और ऑक्सीजन के ऊपर एक के ऊपर माइनस टू चार्ज होता है, और ऐसे ऐसे एक ही ऑक्सीजन है तो टोटल इसके ऊपर माइनस टू। अब चाहो तो तुम प्लस टू ले लो चाहे माइनस टू ले लो, लेकिन साइन तो किसी का लेना नहीं है, तो ठीक है। तो मुझे क्या करना है कि केटायन या एनायन में से किसी का भी टोटल चार्ज यूज करना है। मेरी ये एडवाइस है कि आप केटायन को ही ज़्यादा प्रेफर्ड करो, क्योंकि केटायन ज़्यादा फैमिलियर होते हैं केटायन से हम लोग, ठीक है, तो जिसके चार्ज हम लोग याद भी रखते हैं। और जैसा कि लेक्चर वन में मैंने बताया था, जिसमें बताया था मैंने डिफरेंट डिफरेंट केटायंस दिए थे और एनायंस भी दिए थे, आपको वहाँ से वो चार्ज याद रखने होंगे तभी जा कर के आप टोटल चार्ज निकाल पाएंगे। अगर आपको पता ही नहीं होगा कि हाइड्रोजन के ऊपर प्लस वन चार्ज है तो आप टोटल चार्ज कभी प्लस टू निकाल ही नहीं पाएंगे। इसीलिए मैंने फर्स्ट क्लास में आपको बताया था कि आखिर केटायन और एनायन के क्या-क्या चार्जेस होते हैं, जिसको याद रखना बहुत ही इंपॉर्टेंट था, ठीक है। तो अगर जिसको याद है तो बहुत अच्छी बात है। तो 18 अपॉन क्या करते, या तो ये लो या तो ये लो, अपने को भी लेना, मैंने खुद लिखा हुआ है total charge either on cation या फिर एनायन, आइदर है, या तो केटायन का या तो एनायन का टोटल चार्ज लेना है, ठीक है बच्चों। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, सिर्फ केटायन का लेके चलने वाला हूँ, तो प्लस टू है तो यहाँ पर मुझे टू लेना है, दिस इज नाइन। ये अपना जो आंसर आया दिस इज फर्स्ट वे है, पहले तरीके से आया equivalent weight ऑफ वाटर। लेकिन अगर सेकंड तरीका देखूं, सेकंड तरीके में क्या कहा जाता है कि equivalent weight ऑफ केटायन और plus equivalent weight of anion. अब तुमको पता होना चाहिए कि एच टू ओ में जो केटायन है उसको उस, वो केटायन एच प्लस है और equivalent वेट में जो एनायन है वो ओ माइनस टू है। तो अगर इस दोनों का तुम equivalent वेट निकालो तो equivalent weight of H plus क्या हो जाएगा, ionic weight by charge plus ionic weight by charge बराबर क्या हो जाएगा, टू एट या सिक्सटीन, एट और वन नाइन। तो यहाँ से तुम देख रहे होगे फर्स्ट वे से निकालो या फिर सेकंड वे से निकालो, ये सेकंड वे से मैंने निकाला, दोनों से जो आंसर आने वाले हैं आपको सेम ही आने वाले हैं, ठीक है। मैं दूसरा एग्जाम्पल आपको करके दिखाता हूँ।
जैसे आप ले लो कैल्शियम कार्बोनेट ले लो, equivalent weight of calcium carbonate C A C O three, आप equivalent वेट कैल्शियम कार्बोनेट का निकाल लो। यहाँ मैंने वाटर का निकाला है, तो क्या हो जाएगा, तो सबसे पहले तो डायरेक्ट फॉर्मूला वेट क्या हो जाएगा, मॉलिक्यूलर वेट क्या हो जाएगा इसका हंड्रेड होता है, कैल्शियम का फोर्टी, कार्बोनेट का सिक्सटी, ठीक है, मुझे तो याद है, आप लोग कैलकुलेट कर सकते हो, forty plus twelve plus sixteen into three, ठीक है, डिवाइड कर दो आप। अब मुझे सिर्फ केटायन ही लेना है क्योंकि एनायन का तो उतना ही आएगा फिर भी। तो कैल्शियम का एक कैल्शियम के ऊपर प्लस टू चार्ज होता है, ये मुझे याद है और आप भी इसको याद कीजिए, फर्स्ट लेक्चर मैंने बताया था। तो प्लस टू इंटू वन ही केटायन है, तो टोटल इसके ऊपर प्लस टू। और जिन्हें अगर मान लो कार्बोनेट अगर पता है कि माइनस टू होता है, तो कार्बोनेट की संख्या भी वन ही है, तो ये भी माइनस टू, तो जो चाहे दोनों सेम वैल्यू आनी है, वो तो आना ही है क्योंकि कंपाउंड न्यूट्रल होता है बच्चों अपना। तो और डिवाइड बाय टू कर दिया तो यहाँ आ गया फिफ्टी, ये हो गया फर्स्ट वे से, पहले तरीके से। इसी को बोलेंगे सर आप सेकंड वे से बना के दिखाइए, तो E A E C A plus two कर दो, अब plus E C O three minus two कर दिया जाए, तो इसको सॉल्व करोगे तो आ जाएगा forty by two plus sixty by two, और इसको सॉल्व किया जाएगा तो बच्चा आ जाएगा वन हंड्रेड। ये आ गया अपने सेकेंड वे, सेकेंड वे से आपका आ गया। तो फर्स्ट वे से निकालो या फिर सेकेंड वे से निकालो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। सॉरी, हंड्रेड बाई टू यानी फिफ्टी, तो आपका जो वैल्यू है वो सेम ही आना है, ठीक है बच्चों। अब एक चीज़ ध्यान रखना है, जब भी तुम केटायन और एनायन के मेथड से बना रहे हो तो केटायन की संख्या या एनायन की संख्या से कोई लेना देना नहीं है। जैसे यहाँ पे हाइड्रोजन दो था तो ऐसा नहीं कर देना है कि यहाँ पे टू मल्टीप्लाई कर देना है, जरा इससे बच के, ठीक है। तो आपको केटायन से मल्टीप्लाई या फिर एनायन की संख्या से मल्टीप्लाई नहीं करना है। जैसे मैं तुम्हें एक एग्जांपल देता हूँ, equivalent weight of A L C L three, तो डायरेक्ट भी इसको बना सकते हैं, तो इसका फॉर्मूला वेट हम डायरेक्ट ले सकते हैं। एल्यूमिनियम का 27 होता है और क्लोरीन का 35.5 और टोटल तीन है, और डिवाइडेड बाय इसके चार्ज हो जाएंगे तो एल्यूमिनियम के ऊपर चार्ज कितना होता है, प्लस थ्री होता है, इंटू वन बता रखा है फर्स्ट क्लास में मैंने, प्लस थ्री हो जाएंगे, और क्लोरीन के ऊपर तो माइनस वन चार्ज होता है और टोटल हो गए थ्री। तो चाहे केटायन का टोटल चार्ज ले लो चाहे एनायन का टोटल चार्ज ले लो, तीन ही आने हैं। तो अब इसको सॉल्व करोगे तो इसको सॉल्व करके उसको पहले ऐड किया जाए तो हो जाएंगे आपको one thirty three point five upon three and this could be equal to forty four point five. ये हो गया पहले तरीके से। सेकंड तरीके से क्या करेंगे आप लोग, equivalent weight of A L plus three कर लीजिए क्योंकि यही इसका केटायन है और इसका एनायन कौन है, equivalent weight of C L minus. अब मुझे यहाँ पे equivalent of C L minus में तीन से मल्टीप्लाई नहीं करना है क्योंकि मैंने यही नहीं लिखाया था कि आपको केटायन के या एनायन की संख्या से equivalent वेट को मल्टीप्लाई करना है। मैंने बस लिखा था जो भी केटायन है उसके equivalent वेट को लिखिए और जो भी एनायन है उसके equivalent वेट को लिखिए। वो कितना संख्या में है, उनकी नंबर कितने हैं, उससे कोई लेना देना नहीं है। तो डायरेक्ट मैं यहाँ पे बिना तीन से मल्टीप्लाई किए आगे बढ़ूंगा और यहाँ हो जाएगा एल्यूमिनियम का twenty seven upon three plus thirty five point five by one. और इसको बच्चों अगर सॉल्व किया जाए तो आपको 44.5 आ ही जाएंगे। ये हो गया फर्स्ट मेथड से, ये हो गया सेकंड मेथड से। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, equivalent weight of compound, जिसमें हम लोग देख रहे हैं कि दो तरीका है। पहला तो आप उसका आयनिक वेट या फॉर्मूला वेट निकालिए, फॉर्मूला वेट निकालने के बाद उसको उसके टोटल चार्ज से डिवाइड कर दीजिए। या वो टोटल चार्ज केटायन का होना चाहिए या तो वो टोटल चार्ज एनायन का होना चाहिए, क्योंकि दोनों आप जोड़ोगे तो जीरो आ जानी है। या फिर आप क्या कीजिए, उसमें जो भी करस्पॉन्डिंग केटायंस हैं और एनायंस हैं उनका अलग अलग equivalent weight निकालिए, बिना उनकी संख्या को ध्यान में रखे कि कितनी संख्या इन्वॉल्व हो गई है केटायन में, केटायन की या एनायन की कंपाउंड में, और दोनों को जोड़ दीजिए तो जो वैल्यू आनी है वो आपकी हो जाएगी equivalent weight. अब एक और ले लेते हैं, आपको equivalent weight ऑफ मान लो कैल्शियम ऑक्साइड ले लो, चौथा number equivalent weight of calcium oxide, ये कितना हो जाएगा, कैल्शियम ऑक्साइड तो कैल्शियम हो गया forty sixteen fifty six upon, अब कैल्शियम के ऊपर पता होना चाहिए आपको प्लस टू चार्ज होता है, एक ही संख्या तो प्लस टू ही, और ऑक्साइड है तो इसके ऊपर माइनस टू ही होगा, plus one into one into one, ये हो जाएगा प्लस टू, ये हो जाएगा माइनस टू। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से हम टोटल चार्ज यहाँ क्या निकल रहा है, प्लस टू निकल रहा है, यहाँ क्या निकल रहा है, माइनस टू निकल रहा है। तो हम लोग किसी एक को ले लेते हैं, टू ही लेना है हम लोगों को, तो हो जाएंगे ट्वेंटी एट। आप सेकेंड मेथड से बना सकते हैं, equivalent weight of calcium plus two plus equivalent weight of O minus two, और यहाँ से आप हो जाएगा आपको forty by two plus sixteen by two, इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएंगे ट्वेंटी, यहाँ से एट, ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट। तो फर्स्ट मेथड से बनाया जाए या सेकंड मेथड से बनाया जाए उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है मेथड से, आपको दोनों से जो आंसर आने वाले हैं बच्चों वो सेम ही आने वाले हैं। ठीक है, और देख लेता हूँ एक दो एग्जाम्पल्स देख लो, उसमें कितने एग्जाम्पल्स हो गए थे, चार एग्जाम्पल हो गए थे शायद। अब पांचवा एग्जाम्पल देख लिया जाए, पांचवा एग्जाम्पल देख लो, आप के टू एस ओ फोर ले लो, equivalent weight of K two S O four, K two S O four का निकालते हैं। ठीक है बच्चों, तो के टू एस ओ फोर के लिए क्या कर लेते हैं हम लोग, equivalent weight, इसका पहले पूरा का मॉलिक्यूलर वेट निकाल लो, तो थर्टी नाइन होता है potassium into two plus sulphate का नाइन्टी सिक्स होता है, ये मुझे याद है, आप भी याद रख सकते हैं, सल्फेट का नाइन्टी सिक्स होता है, कार्बोनेट का सिक्सटी होता है, थोड़ा याद रहने से कैलकुलेशन करना थोड़ा फास्ट हो जाता है। अब पोटेशियम का प्लस वन है into plus one into two, this is equal to plus two, और या फिर सल्फेट का जिसको याद हो तो माइनस टू इंटू वन, एक ही सल्फेट है तो माइनस टू, दोनों से सेम ही चार्ज आने वाले हैं, तो आपको टू ही तो लेना है बस। तो यहाँ हो जाएंगे, इसको दोनों को जोड़ोगे थर्टी नाइन टू एटीन हो जाएगा one seventy four by two, this is equal to eighty seven, इससे आया है। आप चाहो तो इस तरह से बना सकते हैं, equivalent weight of K plus plus equivalent weight of S O four minus two, this is equal to थर्टी नाइन अपॉन वन इसके लिए, और सल्फेट का होता है आपका ninety six, ninety six upon two. आप इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो ऑब्वियस इसकी जो वैल्यू है वो 87 आ ही जाएगी, ठीक है। तो यहाँ से हमने देखा फर्स्ट मेथड सेकंड मेथड दोनों सेम आता जा रहा है। फर्स्ट मेथड में बस क्या करना है, पूरे का मॉलिक्यूलर वेट निकाल करके टोटल चार्ज से डिवाइड करना है, चाहे वो चार्ज केटायन का हो चाहे वो चार्ज एनायन का हो, बिना उसके साइन को लिए हुए। और अगर आप चाहें तो इंडिविजुअल केटायन और एनायन का equivalent वेट निकालें और दोनों को जोड़ लें, उससे भी आपको आंसर आ जानी है। एक और ले लेते हैं, A L two S O four aluminium sulphate, A L two S O four whole three. तो इसको देख लें, एल्युमिनियम का 27 होता है, 27 इंटू टू प्लस सल्फेट का 96 होता है, 96 इंटू थ्री और डिवाइडेड बाय आप कर लेते हैं टोटल चार्ज। तो एक एल्युमिनियम के ऊपर होते हैं तीन चार्ज, वैसे ऐसे दो एल्युमिनियम बच्चों तो हो जाएंगे आपको प्लस सिक्स चार्ज। सल्फेट से भी देखिए आ जाएगा माइनस सिक्स, सल्फेट के ऊपर होता है माइनस टू चार्ज और ऐसे ऐसे तीन सल्फेट हैं तो टोटल हो जाएंगे माइनस सिक्स चार्ज। अब हम दोनों से सिक्स आना ही था, सिक्स से डिवाइड किया जाए। अब इसको तुम ऐड करोगे तो ये मुझे याद है ये थ्री फोर्टी टू होता है डिवाइडेड बाय सिक्स, तो इसको आप लिख सकते हैं this is equal to fifty seven, ये आपका आ जाएगा equivalent weight of aluminium sulphate. इसको आप चाहें तो इस तरह से बना सकते हैं, equivalent weight of A L plus three plus equivalent weight of sulphate, बिना ये कंसिडर किए कि एल्यूमिनियम दो है, बिना ये कंसिडर किए कि सल्फेट तीन है, उससे मल्टीप्लाई करने की कोई जरूरत नहीं है, बस नंबर लेके आगे बढ़ना है आपको। तो हो जाएंगे twenty seven upon three plus ninety six upon two, इसको सॉल्व करोगे तो बच्चों फिफ्टी सेवन आ ही जाएगा। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि एल्युमिनियम सल्फेट का और उसकी तरह से कैसे पोटेशियम सल्फेट और भी बहुत सारे कंपाउंड का हम लोगों ने देखा किस तरह से equivalent वेट निकाला जाता है। अब इसमें थोड़ा सा एक ट्विस्ट होता है, जेई एडवांस में भी एक बार क्वेश्चन आया था, इस पर बहुत पुराना क्वेश्चन था कि इसमें हाइड्रेटेड कंपाउंड आपको कभी-कभी दे दिया जाता है, तो थोड़ा वो भी देख लें हाइड्रेटेड कंपाउंड का equivalent वेट किस तरह से निकाला जाता है। तो देखा जाए equivalent weight of, equivalent weight of hydrated compound, hydrated compound होता है कि बस जनरली जो सॉल्ट होते हैं उसमें एक कैरेक्टर होता है कि वो जो एटमॉस्फेयर के जो वाटर होते हैं या फिर प्रिपरेशन के दौरान जो मॉइस्चर होते हैं उस मॉइस्चर को अपने क्रिस्टलाइन में वो जोड़ लेता है। ठीक है, चाहे वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग से हो या किसी भी रीजन से, वो क्या होता है वो क्रिस्टलाइन, क्रिस्टलाइन स्पेस में जाके वो अपने आप को ऑक्यूपाई करवा लेता है। ठीक है, तो वो जो बातें होती है एक्चुअली कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हम लोग पढ़ते हैं, डबल सॉल्ट वो सब जो पढ़ते हैं तो वहाँ पे डिस्कस किया जाता है। तत्काल बस ये जानो कुछ सॉल्ट, कुछ सॉल्ट क्या जनरली सॉल्ट जो होते हैं वो हाइड्रेटेड फॉर्म में पाए जाते हैं क्योंकि वह एटमॉस्फेयर से मॉइस्चर को गेन करके अपने क्रिस्टल में एब्जॉर्ब कर लेते हैं। ठीक है, अब थोड़ा देखते हैं कुछ एग्जाम्पल, जैसे तुम लोग पढ़े होगे बहुत सारे सॉल्ट हम लोग देखते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं जैसे Glauber salts, G L A U B E R S, Glauber's salt. Glauber's salt जिसको पता होगा, इसका जो हाइड्रेटेड फॉर्म है इसको कहते हैं हम लोग सोडियम सल्फेट, सोडियम सल्फेट। और इसके सोडियम सल्फेट में क्या होता है, टेन एच टू ओ होते हैं, इसलिए इसको हम लोग कहते हैं डेका हाइड्रेट कह देते हैं, deca sorry decahydrate, sodium sulphate decahydrate. तो अब देखा जाए इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा सोडियम सल्फेट डेकाहाइड्रेट का, तो पहले सोडियम सल्फेट लिखा जाए, sodium, sodium sulphate N A two S O four और डेकाहाइड्रेट का मतलब हो गया टेन एच टू ओ। ठीक है बच्चों, यानी कि जो सॉल्ट है इसने टेन एच टू ओ को पर N A two S O four, एक N A two S O four जो है वो टेन एच टू ओ का एब्जॉर्ब करके रखा हुआ अपने क्रिस्टलाइन में। तो अब इसमें थोड़ा ध्यान देना है, जब भी इसका equivalent वेट निकालने बोला जाए, इसका ऐसे बोल दिया जाए equivalent वेट निकालिए बच्चों, तो मुझे इसके चार्ज से कोई लेना देना नहीं है, चार्ज बस सॉल्ट के पार्ट का लिया जाएगा, उसके हाइड्रेटेड पार्ट का नहीं लिया जाएगा, वाटर का नहीं लिया जाता है। यानी कि जब भी आप मॉलिक्यूलर वेट लेंगे तब तो पूरा लेना होगा, पूरा। जैसे इसका मॉलिक्यूलर वेट लेना होगा तो मुझे लिखना होगा 23 इंटू टू, सल्फेट का हो जाएगा 96, अब प्लस वाटर का तो 18 होता है, तो 10 वाटर है तो 10 इंटू एटीन, इस तरह से मैंने पूरे का मास लिया। लेकिन जब चार्ज के लेने की बात होगी तो केटायन ग्रुप में कुछ को कहना होगा सर सोडियम भी केटायन है और हाइड्रोजन भी केटायन है, तो मैं कह दूं ग्लोबर सॉल्ट या कोई भी हाइड्रेटेड सॉल्ट का जब हम लोग equivalent वेट निकालते हैं तो वाटर के केटायंस को हम लोग जोड़ते नहीं हैं, वह सोडियम है तो सोडियम का ही ऐड किया जाएगा, सिर्फ वाटर का इस्तेमाल नहीं करते हम लोग, वाटर के केटायन का इस्तेमाल नहीं करते हम लोग। तो इसको, इसका यूज, वाटर का यूज बस मॉलिक्यूलर वेट निकालने में है, और चार्ज के लिए मुझे बस सोडियम या फिर सल्फेट का सहारा लेना है। तो मुझे पता है एक सोडियम के ऊपर एक चार्ज होता है तो दो सोडियम के ऊपर दो चार्ज हो जाएंगे, तो इसके ऊपर टोटल, टोटल केटायन का चार्ज दो है। सल्फेट लेना चाहो तो वो भी ले सकते हो, एक सल्फेट के ऊपर माइनस दो चार्ज होता है और एक ही सल्फेट है तो माइनस दो तो दो ही हो जाएगा वहां से भी। अब इसको तुम सॉल्व करोगे तो तुम इससे तुम आंसर निकाल लोगे। तो this is the way to find equivalent weight of hydrated compound. ध्यान बस रखना है कि मॉलिक्यूलर वेट लेने में आप इस वाटर को उसमें ऐड करेंगे, लेकिन जब चार्ज लेंगे तो सिर्फ केटायन और एनायन को लेंगे, वाटर के केटायन एनायन को हम लोग जोड़ते नहीं हैं। अब उसी तरह से एक और एग्जाम्पल ले लूँ जरा, एक और एग्जाम्पल ले लूँ, जैसे वॉशिंग सोडा, तुम लोग सुनोगे बहुत ही पॉपुलर कंपाउंड है वॉशिंग सोडा। वॉशिंग सोडा क्या होता है, सोडियम कार्बोनेट होता है, लेकिन वो भी टेन एच टू ओ रखता है, तो हम लोग कह देंगे sodium carbonate, sodium carbonate, decahydrate, decahydrate.
अब इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा बच्चों, इसका फॉर्मूला हम लोग लिख सकते हैं, क्या हो जाएगा, सोडियम कार्बोनेट को पहले लिख लो N A two C O three और decahydrate means ten H two O. तो ये हो गया इसके फॉर्मूला। जैसे यहाँ पे इसका फॉर्मूला था, यहाँ पे इसका फॉर्मूला हो गया है। अब इसका चार्ज भी हम लोगों को प्लस टू ही लेना होगा, plus one into two plus two लेना होगा। कार्बोनेट के लिए भी तुम ले सकते हो minus two into one minus two, तो जो चाहो ले लो, ठीक है। लेकिन जब भी हम लोग मॉलिक्यूलर वेट लेंगे तो टोटल का लेना होगा, यानी कि अगर इसका equivalent weight अपने को निकालना होगा बच्चों, मैं लिखूंगा twenty three into two sodium के लिए, कार्बोनेट का कहा सिक्सटी होता है, और वाटर के लिए क्या हो जाएगा टेन इंटू एटीन, दस वाटर है और एक वाटर के लिए एटीन होता है, और डिवाइडेड बाय टोटल चार्ज इसके हो गए बच्चों टू। इसको सॉल्व कीजिएगा तो ये जो आंसर आएगा ये वॉशिंग सोडा का equivalent weight हो जाएगा। अब मैं बताता हूँ जेई में जो, जो आईआईटी में जो क्वेश्चन आया था वो था पोटास एलम के लिए। तो पोटास एलम के लिए देख लीजिए जरा, पोटास एलम, पोटास एलम का फॉर्मूला क्या होता है, तो पोटास एलम को आप देखिएगा कि दो तरह से उसका आपको देखिएगा कंपाउंड अगर देखिए दो तरह का रहता है। अगर आप इन जनरल देखें तो K two S O four dot A L two S O four dot twenty four H two O होता है। लेकिन अगर पर मॉलिक्यूल क्रिस्टलाइन की बात करें तो उसको हम लोग लिखते हैं इस तरह से K A L S O four whole two dot twelve H two O. ठीक है बच्चों, तो चाहे ये फॉर्मूला लिखा रहे K two S O four A L two S O four whole three, sorry whole three dot twenty four H two O, या फिर लिखा रहे K A L S O four whole two dot twelve H two O, दोनों आपके पोटास एलम के ही फॉर्मूला हैं। ठीक है, लेकिन जो नाम रखा जाता है, अगर इसका केमिकल नाम लिखें तो क्या लिखेंगे उसको हम लोग, potassium, potassium aluminium, aluminium sulphate, potassium aluminium sulphate, ये तो यहाँ से यहाँ तक का नाम हुआ। और टोटल ट्वेल्व एच टू ओ है, तो इस ट्वेल्व एच टू ओ को लिख देते हैं dodeca, dodeca, dodecahydrate, dodeca hydrate, dodecahydrate लिखते हैं बच्चों इसको। तो पोटास एलम को हम लोग पोटासियम एल्यूमिनियम सल्फेट डोडेकाहाइड्रेट, वो इसके आधार पर नाम रखा गया है, ना कि इसके आधार पर नाम लिखा रखा गया है। अब equivalent weight तुम इसका निकाल लो या फिर इसका निकालो, दोनों से equivalent weight सेम ही आने हैं, क्योंकि दोनों तो पोटास एलम ही है। जो जेई में जो क्वेश्चन आया था वो इसके लिए आया था, पोटास एलम इस फॉर्मूला के लिए आया था, तो हम दोनों के लिए निकाल सकते हैं। चलो इसके लिए निकालते हैं, पहले equivalent weight क्या हो जाएगा, टोटल का मॉलिक्यूलर वेट निकाल लो। तो के टू एस ओ फोर का भी हम लोगों ने पीछे निकाला था, वो कितना होता है, वन सेवेंटी फोर होता है इसका मॉलिक्यूलर वेट। और A L two S O four whole three का भी निकाला था हम लोगों ने, देखा था थ्री फोर्टी टू होता है।
और वाटर के लिए 24 फोर इंटू एटीन कर दिया जाए और डिवाइड कर दो। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन था वो क्या था, टोटल चार्ज। तो यहाँ पे टोटल केटायन लेना होगा और ये भी केटायन है, दोनों को लेना होगा, वाटर तो लेना ही नहीं है। अब एक पोटेशियम के ऊपर दो चार्ज हैं तो टोटल यहाँ के आधार पे प्लस टू हो गए, और एक एल्युमिनियम के ऊपर तीन चार्ज होते हैं और दो एल्युमिनियम है तो इसके आधार पे प्लस सिक्स हो गए। तो ये प्लस सिक्स है एल्युमिनियम के टोटल चार्ज और प्लस टू है पोटेशियम के टोटल चार्ज। मुझे इस पूरे कंपाउंड के टोटल कैटायन का चार्ज लेना है तो सिक्स और टू कितने हो गए बच्चों, एट हो गए। तो मुझे यहाँ एट से डिवाइड करना है। तो जो बच्चे सिर्फ टू से डिवाइड करेंगे वो भी गलत हो जाएंगे, जो बच्चे सिर्फ सिक्स से डिवाइड करेंगे वो भी गलत हो जाएंगे, जो बच्चे दोनों को जोड़ के डिवाइड करेंगे तभी वो सही हो जाएगा। और इससे जो भी वैल्यू आएगा बच्चों वो हो जाएगा आपका आंसर। ठीक है, अगर हम लोग इससे निकालें तो देखते हैं इसके लिए भी पोटेशियम का हो जाएगा थर्टी नाइन, एल्युमिनियम का ट्वेंटी सेवन और सल्फेट का हमको पता है नाइन्टी सिक्स इंटू टू कर देते हैं और ट्वेल्व इंटू एटीन कर देते हैं। और डिवाइड कितना से किया जाए तो पोटेशियम का हो जाएगा बच्चों यहाँ पे टोटल चार्ज प्लस वन क्योंकि एक ही पोटेशियम है, और एल्यूमिनियम के लिए जो टोटल चार्ज हो जाएगा वो प्लस थ्री क्योंकि एक ही एल्यूमिनियम है, टोटल हो जाएंगे थ्री और एक फोर। और इसको भी अगर सॉल्व करके लाओगे तो आंसर जो यहाँ का जो आंसर है वो यहाँ के आंसर से समान हो जाएगा। तो इस तरह से हम लोगों ने देखा कि किस तरह से हाइड्रेटेड कंपाउंड के भी equivalent वेट हम लोग निकाल सकते हैं। बस याद रखना है हाइड्रेटेड कंपाउंड के लिए कि जो मॉलिक्यूलर वेट होगा उसमें तो वाटर को ऐड कर देंगे, लेकिन जब चार्ज की बारी आएगी तो हम लोग उसमें वाटर के द्वारा डेवलप्ड चार्ज को या वाटर के कैटायन कारण जो डेवलप्ड चार्ज है उससे हम लोग, अ, इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, आई थिंक आपको समझ में आ चुका होगा radicals कंपाउंड और हाइड्रेटेड कंपाउंड का equivalent वेट किस तरह से निकाला जाता है। ठीक है बच्चों, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।